इंडियन नॉलेज सिस्टम ज्ञान, विज्ञान और जीवन दर्शन पर आधारित है, जहां पर एक इंडिविजुअल अपनी रोजमर्रा की जिंदगी के ऑब्जर्वेशन और एनालिसिस से ज्ञान प्राप्त करता है। लेकिन ब्रिटिशर्स के India आने के बाद धीरे-धीरे इंडियन नॉलेज सिस्टम को हमने दरकिनार कर दिया और अडॉप्ट किया क्या, इंग्लिश education system. आज India की स्कूल education system वर्ल्ड की लार्जेस्ट सिस्टम है, जहां पर डेढ़ मिलियन स्कूल्स में ढाई सौ मिलियन बच्चे हर दिन स्कूल जाते हैं। लेकिन वर्ल्ड लेवल पर अगर हम education क्वालिटी की बात करें तो India में education क्वालिटी काफी खराब है। एक रिपोर्ट के अकॉर्डिंग नेशनल अचीवमेंट सर्वे ये रिवील करती है कि बच्चों की स्कूल लर्निंग धीरे-धीरे डिक्लाइन हो रही है। और वहीं भारत सरकार की एक 2019 की रिपोर्ट की माने तो इंजीनियरिंग कॉलेजेस के 89% ग्रेजुएट्स अनएम्प्लॉयबल है, यानी वो जॉब के लायक नहीं है। और यही हाल दूसरे ग्रेजुएट स्ट्रीम्स के बच्चों का भी है। तो आज हम ये समझेंगे कि बच्चों को टेस्ट करने का जो examination system है India में वो कैसा है और उसके अंदर क्या-क्या प्रॉब्लम्स है, और फाइनली हम देखेंगे कि इन सब चीजों का एक सॉल्यूशन, एक ठोस जो सॉल्यूशन है वो क्या है। तो बने रहिए मेरे साथ, मैं हूं दीक्षिता और आपका welcome करती हूं TarunIAS में। और आपको क्या करना है, like, share and subscribe our channel. Examination system important क्यों है, क्यों जरूरी है बच्चों की स्कूल education में उनका एग्जाम लेना और खासतौर पे यूनिवर्सिटी हायर education के बच्चों को टेस्ट देना। तो सबसे पहले ये बताता है कि एक स्टूडेंट की कंडीशनिंग कैसे हुई है। कंडीशनिंग यहाँ पर घर वाली कंडीशनिंग नहीं है, स्कूल में कंडीशनिंग कैसी हुई है, कॉलेजेस में कंडीशनिंग कैसी हुई है, उनका मेंटल लेवल, कैपेसिटी और लर्निंग एबिलिटी कितनी है, इन सबको टेस्ट करने के लिए examination लेना और इस, ये सिस्टम बहुत जरूरी है। जो सर्टिफिकेट्स इशू किए जाते हैं ऐसे इंस्टीट्यूशंस के द्वारा, वो उसकी क्रेडिबिलिटी एक examination system से लिंक्ड है, यानी एग्जाम और उसके बाद दिया जाने वाला जो सर्टिफिकेट है दोनों की क्रेडिबिलिटी आपस में जुड़ी हुई है। सपोज एक स्टूडेंट एक नॉर्मल यूनिवर्सिटी से ग्रेजुएट होता है, दूसरा स्टूडेंट ग्रेजुएट होता है आईआईटी से, तो दोनों बच्चों में जो सर्टिफिकेट्स उनके पास होंगे उनको देखकर हम पता लगा लेते हैं कि उनकी जो लर्निंग हुई होगी कॉलेजेस के अंदर वो कैसी हुई होगी। तो क्रेडिबिलिटी जो एग्जाम की है वो सर्टिफिकेट से जुड़ी हुई है और सर्टिफिकेट जुड़ा हुआ है एग्जाम से। एजुकेशनल स्टैंडर्ड एक बच्चे का वो अफेक्ट होता है डायरेक्टली एग्जाम से। सपोज टीचर ने एक स्टूडेंट को कुछ पढ़ाया और उसके बाद उसका एग्जाम लिया जाता है। एग्जाम में जितने नंबर आते हैं या फिर जैसा परफॉर्मेंस बच्चा करता है उसके हिसाब से हम ये बता सकते हैं कि उसकी एजुकेशनल स्टैंडर्ड कितनी है।
कोई भी क्रेडिबल examination system है, बेसिकली वो education का स्टैंडर्ड बढ़ाता है, यानी देश में एक education की क्वालिटी कैसी है वो कैसे पता चलती है एक अच्छे examination system से। और साथ ही साथ किसी भी स्टूडेंट की एम्प्लॉयबिलिटी यानी education खत्म करने के बाद वो कितना जॉब पाने का हकदार है ये भी पता चलता है एक अच्छे examination system का। And that's why examination system is very important. लेकिन India में जो examination system है वो बिल्कुल डिसेंट्रलाइज्ड है, यानी एक यूनिफॉर्म पैटर्न नहीं अपनाया जाता है, हर एक स्टेट्स में ये अलग-अलग पैटर्न पे आधारित है। India में 1100 यूनिवर्सिटीज है जहां पर 50,000 एफिलिएटेड कॉलेजेस हैं और साथ ही साथ 700 ऑटोनोमस कॉलेजेस हैं। तो क्या ये पॉसिबल हो सकता है कि इन सारे इंस्टीट्यूशन में एक ही तरह के यूनिफॉर्म examination system को अप्लाई किया जा सके? This is not possible. इसीलिए सभी जगह एक डाइवर्सिफाइड examination पैटर्न है और बच्चों को अलग-अलग तरीके से असेस किया जाता है, उनका टेस्ट लिया जाता है। एक गुड examination बोर्ड जो है उसका स्टैंडर्ड होता है examination system के अंदर सीक्रेसी और एक पर्टिकुलर स्टैंडर्ड मेंटेन करना, यानी सीक्रेसी और साथ ही एक अच्छा स्टैंडर्ड किसी भी examination system को अच्छा बनाता है। लेकिन साथ ही साथ ये सीक्रेसी जो है वो देश में कई तरह के स्कैंडल्स को भी आगे बढ़ाते हैं, क्योंकि जहां पर सीक्रेसी है, प्राइवेसी है, वहां पर चीटिंग होने का चांस ज्यादा रहता है। यानी टीचर्स, प्रोफेसर, स्टूडेंट्स सभी जगह पर स्कैंडल्स में इन्वॉल्व हो सकते हैं, क्योंकि examination system बहुत सीक्रेट रखा जाता है, क्वेश्चन पेपर सीक्रेट्स हैं, उसका पूरा पैटर्न सीक्रेट है, सभी चीजें सीक्रेट रहती है और इसके वजह से यहाँ पर स्कैंडल्स भी होते हैं। तो ये एक डिसेंट्रलाइज्ड पैटर्न पे आधारित है India का examination system. अब प्रॉब्लम्स देखते हैं। सबसे पहला प्रॉब्लम तो देखा कि स्कैंडल्स यहाँ पर बहुत ज्यादा होते हैं, मीडिया में आप हजार तरह के न्यूज देखते होंगे। Validity over time and its comparability across institutions are meaningless. यानी एक examination system 10 साल के बाद बिल्कुल रिडंडेंट हो जाता है, बेकार हो जाता है, क्योंकि उसमें वो सारी चीजें अडॉप्ट नहीं की जाती जो एक मॉडर्न टाइम में अडॉप्ट किया जाना चाहिए। और आज के टाइम पे जो इंस्टीट्यूशंस ने 10 साल पहले examination system को बनाया होगा, आज भी वही रन कर रहा है। ऐसे हजारों इंस्टीट्यूट्स हैं जहां पर ये examination system बिल्कुल मीनिंगलेस हो गई है। बच्चों की memory को टेस्ट किया जाता है, ऐसा लोग कहते हैं। स्कूल में आपने देखा होगा कि किसी भी आंसर्स के अगर आपने, अ, रोट memory जो है वो वहां पर प्रेजेंट कर दी तो आपको मार्क्स मिल जाते हैं। तो स्टूडेंट्स और खासतौर पेरेंट्स का ये कहना है कि ये बच्चों की memory को टेस्ट करता है, उनकी लर्निंग कैपेबिलिटी, उनकी स्किल्स को टेस्ट नहीं करता, और इसलिए examination system India का अच्छा नहीं है। और जो बच्चों को डिफरेंट ग्रेड्स मिलते हैं वो ये भी नहीं बता पाता कि दो बच्चों में अगर उन्हें एक ग्रेड मिला है तो उनमें क्या डिफरेंस है, एक बच्चा दूसरे से अलग क्या है और उनके अंदर स्किल्स कौन-कौन सी अच्छी है या नहीं है। तो there is no difference in grades. Okay, next, employers have their own rigorous basements. अब अच्छे examination system के नहीं होने के वजह से ये जो प्रेशर आता है वो आता है एम्प्लॉयर्स के ऊपर। जब बच्चे ग्रेजुएट होकर के जॉब लेने बाहर जाते हैं तो उन्हें एक पूरा पैटर्न रेडी करना पड़ता है to test the skills of students, ताकि वो स्टूडेंट जो है वो टेस्ट, टेस्ट देकर एक अपने आप को साबित कर सके कि उस जॉब के लिए वो हकदार है या नहीं। अगर हमारे India की examination system इतनी अच्छी होती तो एम्प्लॉयर्स के ऊपर इतना प्रेशर नहीं पड़ता। और इसी वजह से एक बहुत बड़ी जो इंडस्ट्री है कोचिंग इंडस्ट्री, वो India में पूरी तरह से हर एक स्टेट में फैल चुकी है, क्योंकि स्कूल के बाद उन्हें एक अलग तरह की लर्निंग और स्किल्स देने की जो जिम्मेदारी होती है वो कोचिंग इंडस्ट्री ने उठा रखी है। और उस वजह से बच्चे भी वहां पर और पेरेंट्स खासतौर पे बच्चों को रेडिली भेजते हैं कोचिंग्स में, ताकि उन्हें जो स्कूल में नहीं मिल सका वो वहां मिलेगा और उसके बाद उनकी एम्प्लॉयबिलिटी बढ़ेगी। ओवरऑल प्रॉब्लम क्या है कि सभी यूनिवर्सिटीज में सिलेबस इनकंसिस्टेंट है, एक जैसा नहीं है, अलग-अलग जगह पे अलग-अलग सिलेबस है, जिसकी वजह से जो एक यूनिफॉर्म पैटर्न है examination का वो कंडक्ट नहीं कराया जा सकता और दो स्टूडेंट्स को एक मानक पर हम नहीं टेस्ट कर सकते। सीक्रेसी बहुत ज्यादा इन्वॉल्व है, जैसे कि एग्जाम कैसे होता है उसका सारा प्रोसेस, उसकी एनालिसिस कैसे होती है, जो आंसर पेपर होते हैं उनका असेसमेंट कैसा होता है, तो बहुत ज्यादा सीक्रेसी है, जिसकी वजह से स्कैंडल्स, चीटिंग्स या फिर अदर टाइप्स के जो फॉर्जरीज होते हैं वो India में बहुत ज्यादा हैं, जहां पर पैसे देकर टीचर्स को आप ज्यादा नंबर बढ़ा सकते हैं या फिर नाम चेंज, मतलब तरह तरह की चीजें जो है वो फॉर्जरी में इन्वॉल्व है। और ये किस लिए पॉसिबल हो पा रहा है, क्योंकि वहां सीक्रेसी इन्वॉल्व है। साथ ही साथ इवैल्यूएशन और असेसमेंट का जो सिस्टम है वो इतना बड़ा है India में कि उसे मॉनिटर करना बहुत ज़्यादा डिफिकल्ट है, जिसकी वजह से अगेन examination system को इम्प्रूव नहीं किया जा पा रहा है। और जो एफिलिएटिंग यूनिवर्सिटीज़ है इनके लिए गवर्नमेंट ने फैसिलिटी तो दी है कि ठीक है आप एफिलिएट करो और वहां से स्टूडेंट्स को डिग्री दो, लेकिन एफिलिएटिंग जो यूनिवर्सिटीज़ है उन्होंने अपने स्टैंडर्ड को इम्प्रूव नहीं किया, जिसके वजह से examination system भी जो है उनका स्टैंडर्ड इंप्रूव नहीं हो पाया। और जो बच्चों को डिग्री मिलती है इन एफिलिएटिंग यूनिवर्सिटीज से वो इतनी ज़्यादा स्ट्रांग नहीं होती कि उन्हें आगे चलकर जॉब मिल सके।
अब सॉल्यूशंस पे आते हैं। Solutions are very important, problems तो सबको पता है, लेकिन सॉल्यूशंस क्या है? सबसे पहले जो करिकुलम डिजाइन होता है, सिलेबस, पेडागॉजी और जो असेसमेंट है कि एक पेपर्स का, पेपर्स को चेक किया कैसे जा रहा है, वो स्पेसिफाइड होना चाहिए हर एक ब्रांच, हर एक सब्जेक्ट स्पेसिफिक, अ, स्ट्रीम से। ओके, जैसे साइंस के जो पेपर्स हैं वो कैसे असेस होंगे, ट्वेल्थ क्लास की जो पेपर चेक होगी वो कैसे होगी, तो there should be some unique and uniformity and uniform, uh, specific rules and regulations for that. Benchmark तो कुछ होना चाहिए ना, जो अभी नहीं है। हर एक टीचर अपने हिसाब से मार्किंग कर देते हैं। There are basic rules, but वो बेसिक रूल्स भी और ज्यादा स्पेसिफाइड होने चाहिए। सेकेंड है सब्जेक्ट स्पेसिफिक और स्किल स्पेसिफिक असेसमेंट प्रोसेस होनी चाहिए बच्चों की। और अगर स्टूडेंट्स टीचर से खुश नहीं है तो एक पार्टिसिपेटिव प्रोसेस होना चाहिए जहां पर बच्चों से हम फीडबैक ले सकते हैं कि टीचर्स उन्हें कैसा पढ़ाते हैं। इंडिविजुअल लेवल पर, स्कूल लेवल पर ही प्रिंसिपल्स बोलते हैं कि ठीक है आप उस टीचर की बातें हमें बताइए कि वो कैसा पढ़ा रहे हैं, कैसा नहीं पढ़ा रहे, लेकिन स्टूडेंट की बात को को-, कितनी ज्यादा इंपॉर्टेंस मिलती है ये हम और आप सभी जानते हैं। असेसमेंट में, पेपर चेक में टेक्नोलॉजी का यूज होना चाहिए जहां पर जो असेसमेंट है वो फास्ट हो जाएगी, एक्यूरेसी लेवल बढ़ जाएगी और दो बच्चों को, अ, बीच में पार्शियलिटी या डिस्क्रिमिनेशन टीचर के द्वारा नहीं होगा। तो ऐसे बहुत सारे सॉफ्टवेयर्स अब अवेलेबल है India में जहां पर असेसमेंट की जा सकती है। स्टूडेंट की ग्रीवेंसेस, प्रॉब्लम्स को रिजॉल्व करना बहुत जरूरी है। अगर एक स्टूडेंट अपने examination system, टीचर्स के बिहेवियर या फिर उनके जो पेपर्स चेक हुए, नंबर्स चेक आए हैं, उनसे खुश नहीं है, तो उनको रिजॉल्व करना स्कूल और कॉलेज की जिम्मेदारी है, जिसको बहुत स्ट्रिक्टली फॉलो करना चाहिए। नेग्लिजेंस, फ्रॉड और अदर इश्यूज हैं, उनका कोडिफिकेशन होना चाहिए। लॉ में ये मेंशन होना चाहिए कि हर एक इशू है उसके लिए क्या स्टेप्स लिए जाएंगे। एक्सटर्नल ऑडिट, एक्सटर्नल ऑडिट यानी किसी भी स्कूल और कॉलेज की जो examination system है उसके बाहर के, उसको बाहर के लोगों से ऑडिट करवाओ या टेस्ट करवाओ। और साथ ही जो उनका examination बोर्ड है, हमारे India में तरह तरह के examination बोर्ड है, जैसे आईसीएसई हो गया, सीबीएसई हो गया, स्टेट boards हो गए, तो हर एक बोर्ड के examination system के ऊपर ग्रेडिंग होनी चाहिए कि उनका परफॉर्मेंस कैसा है, क्या वो रेगुलर अपने सिलेबस को अपडेट कर रहे हैं, क्या बच्चों के लिए उन्होंने कुछ नई जो है स्कीम या फिर पॉलिसी वो लेकर आए हैं, कुछ फैसिलिटी लेकर आए हैं या नहीं। और ये ऑडिट रिपोर्ट्स को किसी भी examination साइकिल के खत्म होने के बाद पब्लिक के सामने रिलीज करना चाहिए, ताकि पब्लिक के सामने एक ट्रांसपेरेंसी बनी रहे कि कौन सा बोर्ड कितना इंप्रूव कर रहा है और हमें अपने बच्चों को कहाँ पढ़ने भेजना चाहिए। तो ये थे कुछ सॉल्यूशन हमारे examination system को इम्प्रूव करने के लिए। I hope कि आपको ये वीडियो बहुत अच्छा लगा होगा। आप ज़रूर कमेंट करें मेरे वीडियो पे, कुछ कमेंट्स आ रहे हैं और मैं बहुत, अ, अप्रिशिएट करती हूँ वैसे कमेंट्स को, और मुझे मोटिवेशन भी मिलता है। तो कमेंट ज़रूर करें और हमारे वीडियोस को देखते रहें। Thank you so much, see you soon.